Hi guys, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. I am Dr. Roshni and also a mom to 4 year old sweet little daughter. So आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक एनसाइक्लोपीडिया बुक शेयर कर रही हूँ और ये जो बुक है ये प्री स्कूलर्स के लिए कम्प्लीटली एज अप्रोप्रिएट है। इंसाइक्लोपीडिया बुक जो होती है ना वो बेसिक साइंटिफिक फैक्ट्स के ऊपर आधारित बुक्स होती है जिसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है। आपने नोटिस किया होगा कि अगर आपका बच्चा चार पाँच साल का है तो उनको हर चीज़ में क्वेश्चन है, ये ऐसे क्यों होता है, वैसे क्यों होता है, वाई, what, when, where, इतने सारे क्वेश्चन पूरे दिन में मेरी बेटी मुझसे इतने सारे क्वेश्चन पूछती है, जैसे कि मम्मा सन का कलर येलो और मून का कलर वाइट ऐसे क्यों है, पानी हमारे हाथ में क्यों नहीं रहता, ट्री को खड़े रहने के लिए ट्रंक क्यों चाहिए, वो रूट्स क्या होते हैं, सीड्स क्या होते हैं, फ्लावर कैसे ग्रो होते हैं। कल वो पिस्ताचियो खा रही थी तो उसने मुझे पूछा कि मम्मा ये शेल में क्यों आते हैं, ऐसे ही क्यों नहीं आते। सो, बहुत सारे अलग-अलग टॉपिक्स में उनको जानना होता है। सो, मैं ऐसा मानती हूँ कि इनकी जो ये क्यूरियोसिटी है उसको प्रिजर्व करनी चाहिए और पेरेंट के पास अगर एक सही रिसोर्स है तो उसका यूज़ करके वो उनको बहुत ही अच्छे तरीके से सिंपल वे में एक्सप्लेन करेंगे और वो उनकी लाइक नॉलेज भी बढ़ाएंगे।
Front cover looks like this और बैक साइड आपको सभी टॉपिक्स की समझ मिलेगी जो इस बुक में इंक्लूडेड है। आप one by one theme wise इसको प्लान कर सकते हैं। Topic is related to nature, जिसमें प्लैनेट अर्थ से स्टार्ट किया गया है। कॉन्टिनेंट्स, माउंटेन्स, रिवर, ओशन, ये सारी चीज़ें क्या होती है, किस तरह से हमारा नेचर बनता है, then, uh, water cycle क्या होती है, किस तरह से रेन फॉर्मेशन होता है, एंड, uh, कुछ ऐसे इमेजेस है जहाँ पे हम बच्चों को लाइक सिखा सकते हैं कि क्यों नेचर को, पानी को ये सब प्रिजर्व करना चाहिए, पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए। एंड कुछ natural calamities, then volcano, tornado, ये किस तरह से होता है, इस पर सिंपल सी इंफॉर्मेशन है।
Next is plant and trees. इसमें प्लांट और ट्री के बीच में क्या डिफरेंस है उस टॉपिक से हमने स्टार्ट किया। Then, uh, progress करते हुए हमने प्लांट के अलग-अलग पार्ट्स को समझा कि रूट्स, स्टेम, फ्लावर्स, क्या-क्या पार्ट्स होते हैं, किस तरह से ट्री ग्रो होता है, रूट्स क्या होते हैं, वो क्यों ऐसे लैंड जो होता है उसके अंदर होता है, किस तरह से हम ट्री को ग्रो कर सकते हैं। और उसी के साथ-साथ कुछ, अ, ऐसी बातें कि ट्री हमें क्या-क्या देता है और क्यों हमें ट्रीज़ को बचाना चाहिए, नेचर को प्रिजर्व करना चाहिए। Food and nutrition, another very important topic to discuss and develop good habits in kids. इस टॉपिक से आप फूड से हमें क्या-क्या न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, कितने अलग-अलग टाइप के टेस्ट होते हैं, variety of foods like raw food, cook food, then, uh, seasonal fruits and vegetables क्या होता है, healthy food, unhealthy food, vegetarian, non vegetarian, अगर हम अनहेल्दी फूड खाएंगे तो क्या होगा, ये सारी ही बातों पर आप, uh, उनको सिखा सकते हैं और उनमें अच्छी आदतें डेवलप कर सकते हैं। So,
एनिमल्स एंड बर्ड्स, जिसमें एनिमल किंगडम के जो अलग-अलग ग्रुप्स होते हैं उस पर डिस्कशन है। आप बच्चे को ocean animals, reptiles, amphibians, birds, mammals, ये सारे ही जो नाम है, जो ग्रुप्स है, उसकी कौन-कौन से एनिमल्स होते हैं उस पर आप बता सकते हैं। There are some life cycles. Life cycles अभी हमने स्किप किया है because my daughter is not ready for this. Human body जो अभी हमारी करंट लर्निंग थीम है, इसमें आप बेसिक से जो बॉडी पार्ट्स है उससे स्टार्ट कर सकते हैं। बच्चों को उसका नाम बोलना सिखाइए, पिक्चर में दिखाइए। देन, uh, सेंसेस जो होती है, सेंस ऑर्गन्स, उसका क्या काम है, कितने सेंस ऑर्गन्स होते हैं। एंड जैसे जैसे आपका बच्चा ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाएगा, फिर आपको इसमें हर पेज पर कुछ इंटरनल ऑर्गन्स जो है, जो बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे कि ब्रेन है, हार्ट है, लंग्स, किडनीज, बेसिक सी चीज़ें हैं। नेक्स्ट टॉपिक इज साइंस, जिसमें बहुत ही सिंपल इंफॉर्मेशन दी गई है, जैसे कि सॉलिड, लिक्विड और गैस का क्या मतलब होता है, किस तरह से हम हमारे वेट को मेजर करेंगे, डे टू डे कुछ कंडीशंस जैसे कि like, uh, too much wind, then rain जो होता है वो किस तरह से फॉर्म होता है। ये क्वेश्चन मेरी बेटी ने मुझे पूछा था कि मम्मा रेन ड्रॉप्स किस तरह से बनते हैं, रेन कहाँ से आता है, ये। Then, uh, uh, simple information like hot versus cold, और, uh, लाइट के कुछ सोर्सेस, नेचुरल लाइट का मतलब क्या होता है, आर्टिफिशियल लाइट का मतलब क्या होता है। सो बेसिक सी चीज़ें हैं जो प्री स्कूलर्स भी समझ पाए। ट्रांसपोर्ट एक बहुत ही कॉमन थीम है जिसमें मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट आप बच्चे को सिखाएंगे, लैंड ट्रांसपोर्ट, एयर ट्रांसपोर्ट और वाटर ट्रांसपोर्ट। अच्छी बात यह है कि बहुत बड़े-बड़े पिक्चर है और एक या दो लाइनिंग में उन्होंने एक्सप्लेन किया है, तो बच्चों को बहुत मज़ा आता है ये सारे पिक्चर्स देखने में। मैंने पहले भी आपको बताया था कुछ बुक्स के रिव्यू में कि जब भी आप छोटे बच्चों के लिए बुक्स ले तो उसमें ज़्यादा विजुअल्स, इंटरेस्टिंग और रियल इमेज हो वैसा आप, अ, सिलेक्ट करना, तो क्या होगा कि बच्चे का जो इंटरेस्ट है वो भी बना रहेगा। And last topic is related to space, जो अभी हमने टच नहीं किया है, बट, अ, समर वेकेशन में मैं सोलर सिस्टम को इंट्रोड्यूस करूंगी और, अ, सन, मून, स्टार्स क्या होते हैं, प्लैनेट्स का मतलब क्या होता है, and everything related to that. So overall ये एक बहुत ही अच्छी बुक है और आप एक बिगिनर लेवल है तो आप बस इस ऐसे बुक से स्टार्ट कर सकते हैं अपने बच्चों को लाइक, अ, एक्स्ट्रा information देना, जिससे लाइक उनकी क्यूरियोसिटी भी बढ़े, स्क्रीन टाइम भी मैनेज हो जाए, कंट्रोल हो जाए और उनका इंटरेस्ट भी बुक्स में बना रहे।